ओम गं गणपतये नमः। जय माँ तारा। Parashar Jyotirvigyan में आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन है। 13 मई सन 2020 दोपहर बारह बजकर ग्यारह मिनट पर शुक्र का अपनी स्वराशि वृषभ राशि में वक्री होने पर मकर राशि के जातकों पर क्या प्रभाव होगा, इस विषय में वार्ता करते हैं। यहाँ शुक्र पच्चीस जून सौ पच्चीस जून सन 2020 दोपहर बारह बजकर पंद्रह मिनट तक वक्री रहेंगे तथा इसके पश्चात पुनः मार्गी मार्गी हो जाएंगे। 27 अंश वृषभ राशि से वक्री होना प्रारंभ करेंगे। यहाँ मृगशिरा नक्षत्र में गोचर करते हुए 28 मई सन 2020 23 अंश में रोहिणी नक्षत्र में वक्री होंगे तथा रोहिणी नक्षत्र में ही वृषभ राशि के 11 अंश से वक्र गति का अंत कर 25 जून को शुक्र मार्गी हो जाएंगे। इस अवस्था के अनुसार शुक्र मकर राशि के जातकों के पंचम स्थान में गोचर करेंगे तथा यहाँ से मकर राशि के जातकों के लिए एक नई उमंग तथा नई स्थितियों को प्रदर्शित करेंगे। शुक्र मकर राशि के जातकों को मान सम्मान तथा इसके साथ साथ यश भी प्रदान करेंगे। यह विशेष जाने के मकर राशि के जातकों को इस समय पर मुख की मुस्कान आपके लिए नए मार्ग बनाएगी। कुछ मकर राशि के जातकों का मुस्कान से दूर दूर तक वास्ता नहीं होता है, परंतु यहाँ मकर राशि के जातकों को यदि इस समय अपने मुख के हाव भाव उत्तम अवस्था में प्रदर्शित करने का अवसर प्राप्त हो तो यह आपके लिए सफलता के मार्ग खोल सकता है। मकर राशि के जातकों को धन के मार्ग सुलभ होंगे, कारोबार में नई स्थितियां प्रदर्शित होंगी तथा कोष सुदृढ़ होंगे। धन के बचत पत्र में वृद्धि होगी तथा मकर राशि के जातकों को संतान पक्ष की ओर से चिंता का अंत होगा। संतान सुख भी प्राप्त होने की पूर्ण संभावनाएं हैं। यहाँ ग्रस्त जीवन साथी आपके अनुकूल रहेंगे तथा भाग्य की स्थितियां कर्म के साथ साथ सुदृढ़ होती चली जाएंगी। मकर राशि के जातकों को लाभ के सुअवसर प्राप्त हो रहे हैं।
इसके साथ साथ धन भी समान रूप से व्यय होने की संभावनाएं प्रदर्शित होती हैं। यदि इस समय शनि का शुक्र का वक्री होना प्रदर्शित किया जाए, माना जाए, तो मकर राशि के जातकों के लिए वह बहुत ही उत्तम अवस्था में रहेगा। शुभम भवतु। भगवान गणपति तथा माता तारा आपका कल्याण करें।